चेननाई से 160 किलोमीटर दूर इस्थित पॉंडी चेरी दक्षिन बारत के सबसे लोगप्री परेटन इस्थलों में से एक है पूज्य रिशी संत अगत सिका निवास माना जाने वाला पॉंडी चेरी एक पौराणिक कथा के अनुसार वेदपूरी नाम से भी जाना जाता है ये इस्थान अपने बेहत आकर्शक और मद्होश कर देने वाले परेटन इस्थलों से हर साल बड़ी संख्या में परेटकों को अपनी और आकर्शित करता है आज हम आपको पॉंडी चेरी के 5 खुबसूरत परेटन इस्थलों के बारे में बताने वाले हैं जहां आप अपने फ्रेंड्स और लववन के साथ इंजॉय कर सकते हैं तो चलिए आरंग करते हैं पॉंडी चेरी के वाइट टाउन में इस्थित इस आश्रम का नाम इसके निर्माता श्री अरबिंदो घोश के नाम पर रखा गया है जिसकी नीव नवंबर 1926 में रखी गई थी यह आश्रम लोगों को मौक्षिक और आंतरिक शांती की प्राप्ती के लिए इस्थापित किया गया था अगर इस भागदोर बारी जिन्दगी में आपका भी मन उदास है तो आप अपने मन की शांती के लिए यहां जरूर जा सकते हैं अपने मन की शांती और आध्यात्मिक ज्यान का अनुभव प्राप्त करने के लिए बड़ी संख्या में लोग यहां पहुँचते हैं पॉंडी चेरी का सबसे लोप्रिय परेटन इस्तल प्रोमोनेड बीच वार मेमोरियल से डूपलेक्स पार्क तक लगभग देड़ किलोमीटर तक फैला हुआ है यहां पर अक्सर लोग अपने साथी के साथ लंबी वाकिंग करते दिखाई देते हैं इस बीच के आसपास में आप वार मेमोरियल, स्टैचू ओफ जोन ओफ आर्क जैसे प्रसिद्ध परेटन इस्तल भी घूमने जा सकते हैं पॉंडी चेरी शहर से लगबग 16 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित ओरोविले को यूनिवर्सल टाउन के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहां पर अलग-अलग धर्म और संस्कृति के लगबग 195 देशों के 2800 से ज्यादा लोग बड़ी ही शांती से रहते हैं इस ओरोविले की इस्ताफना अरबिंदो आश्रम की शिश्या मिर्रा अलफासा ने 28 फरवरी 1968 में की थी नमबर टू लाइट हाउस लाइट हाउस पॉंडी चेरी की एक आकरशक जगह है जहां पर आप कई तरह के अधबुत पक्षियों को देख सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यहां दो लाइट हाउस है एक नया और एक पुराना पुराने लाइट हाउस को अब सारवजनिक रूप से बंद कर दिया गया है और नए लाइट हाउस में सांस्कृतिक कारिकरम, संगीत कारिकरम और व्यावसाइक गतिविद्याद देखने को मिलती है 157 फुट उमचे इस लाइट हाउस से आप पॉंडी चेरी का अधबुत नजारा देख सकते हैं नमबर बन पैराडाइस बीच शहर के नजदीख ही इस तेद पैराडाइस बीच पॉंडी चेरी के सबसे प्रसिद्ध परेटन इस्थलों में आता है सुनहरी रेट से भरा हुआ यहां समुद्र तट भारी संख्या में परेटकों को अपनी ओर आकर्शित करता है यहां के सन्राइस का नजारा आपको सुकून और शान्ती का एहसास कराएगा साथ ही यह वीच आपको बहुत से वाटर स्पोर्ट और फोटोग्राफी के लिए बेस्ट एक्सपिरियंस देता है तो दोस्तों आपको पॉंडी चेरी के बारे में यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं